Hello everybody, welcome to Quant Study. मैं मुजस्सिम अख्तर आपका general knowledge with special reference to J and K करवा रहा हूँ JKSSB accounts assistant के लिए। और ये 30 मार्क्स का पोर्शन है, तो I highly recommend that you must not leave this portion because it is very important. So ये थर्ड लेक्चर है आज हमारा। इसमें हम geographical extent of Jammu and Kashmir पढ़ेंगे। जोग्राफिकल एरिया मतलब हम पढ़ेंगे JAMMU एंड KASHMIR का, और उसके साथ साथ में हम क्लाइमेट के बारे में भी डिस्कस करेंगे। हालांकि स्लाइड में आपको एक लंबी इंफॉर्मेशन क्लाइमेट के बारे में नहीं दिखेगी, but I will still talk about that climate, जो कि जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है याद रखनी वही मैं डिस्कस करूंगा। प्लस आपको पीडीएफ में uh, जो है नोट्स भी प्रोवाइड होंगे उसके क्लाइमेट के भी और जोग्राफिकल एरिया के भी, जो कि इम्पॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो के साथ। उससे पहले मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछना चाहूँगा जो आपके स्क्रीन में दिख रहे हैं। ये हमने ऑलरेडी पिछले लेक्चर्स में पढ़ा हुआ है, तो आपको इसके आंसर, इनके जो आंसर्स हैं वो आने चाहिए। क्वेश्चन नंबर वन है, who was the first Maharaja of Jammu and Kashmir? Jammu and Kashmir के फर्स्ट महाराजा कौन थे? Question number two, when was Mirwaiz Mohammad Umar Farooq born? Mirwaiz Mohammad Umar Farooq जो हैं वो कब पैदा हुए थे? मुझे आई आई एम श्योर दैट अगर आपने पिछले जो लेक्चर्स देखे होंगे आप इनके आंसर्स जानते होंगे। चलते हैं हमारे टॉपिक uh, की तरफ। Geographical area of Jammu and Kashmir. आपको पता होगा कि JAMMU एंड KASHMIR जो है वो बहुत सारी वैलीज़ का घर है, जैसे कि Kashmir valley, Tawi valley, Chenab valley, Poonch valley, Sindh valley and Lidder valley. ये कुछ इंपॉर्टेंट वैलीज़ हैं। अच्छा, उसके बाद KASHMIR का जो आ, KASHMIR वैली का जो वाइडनेस है वो कितनी है? 100 किलोमीटर जो है KASHMIR वैली वाइड है, that is 62 miles. Okay, and fifteen thousand, fifteen thousand five twenty kilometre square जो है अप्रॉक्सीमेटली एरिया में है। KASHMIR, KASHMIR की बात हो रही है यहाँ पे। तो अब एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि JAMMU एंड KASHMIR का जो एरिया है दैट इज़ फोर्टी टू, एक second, forty two thousand two forty one kilometre square, ये आपको याद रखना है। और KASHMIR का एरिया अब आप खुद ही माइनस कर सकते हैं तो आप JAMMU का एरिया निकाल सकते हैं। ओके, अब बताना चाहूँगा कि हिमालयाज़ जो हैं वो क्या करते हैं, KASHMIR वैली को डिवाइड करते हैं कहाँ से? तिब्बतन, तिब्बतन प्लेट्यू से Pir Panjal via Pir Panjal range. Okay, अच्छा, उसके बाद क्या होता है, पीर पांजल रेंज क्या करता है? ये एनक्लोज करता है वैली को from west and the south. कहाँ से? वेस्ट एंड साउथ से कौन सी रेंज एनक्लोज करती है? पीर पांजल रेंज। और इसको सेपरेट कहाँ से करती है? From the great plains of northern India से। Okay, along the north eastern flank of the valley runs the main range of the Himalayas. जो मेन रेंज है हिमालयाज़ की वो नॉर्थ ईस्टर्न फ्लैंक मतलब नॉर्थ ईस्टर्न फ्लैंक से चलती है KASHMIR वैली की, ठीक है। अच्छा, this densely settled and beautiful valley has an average height of 1850 metres. कहाँ से? Above the sea level 1850 metres की, की जो हाइट है इसकी इतनी है, ठीक है। But the surrounding Pir Panjal range has an average elevation. जो सराउंडिंग्स में पीर पांजल रेंज की हाइट की बात करें तो that is 10,000 feet which is 3000 metres, अगर, अगर अपने मीटर्स में कहना होगा। ओके, झेलम रिवर की बात करें तो खाली झेलम रिवर एक ऐसा रिवर है जो क्या करता है, जो KASHMIR से फ्लो होता है, मतलब हिमालयन रिवर एक ही ये रिवर है झेलम रिवर जो KASHMIR से फ्लो होता है। उसके बाद यहाँ पर इंदस, तवी, रवि एंड चनाब जो हैं ये भी कुछ मेजर रिवर्स हैं जो फ्लो होते हैं इस रीजन से। अच्छा, अब हम क्लाइमेट के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। क्लाइमेट क्या होता है? क्लाइमेट होता है जो हम चेंजेस देखते हैं, आ, मतलब एक पर्टिकुलर time के बाद आपको पता होगा बारिश पड़ती है, कभी जो है स्प्रिंग आता है तो उस time पे यू नो रेनी सीज़न आता है, यहाँ पे बहुत सारे सीजन्स आते हैं। तो हम बात करने वाले हैं क्लाइमेट कैसा रहता है, हॉट रहता है, यू नो। अब बात करते हैं हम तो KASHMIR में आपको बताना चाहूँगा वहाँ पर कितने हैं सीजन्स, वहाँ पर सिक्स सीजन्स हैं, ये आपको याद रखना है पहली बात। KASHMIR मतलब कश्मीरी जो मतलब लैंग्वेज में सीजन्स हैं वो टोटल सिक्स हैं। और अब बात करते हैं JAMMU के, जो JAMMU का टेम्परेचर जो है फोर्टी डिग्री तक जा सकता है समर्स में, ये आपको याद रखना है। और एवरेज जो है, एवरेज टेम्परेचर JAMMU का वो एटीन टू फोर्टी डिग्री आपको याद रखना है। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ गया तो एटीन टू फोर्टी डिग्री। उसके बाद ये साउथ JAMMU जो है, साउथ JAMMU में ज़्यादा जो है सीज़न मॉनसूनल रहता है। कैसा रहता है? मॉनसूनल। ऑलराइट, सो आज हम यहीं पे जो है लेक्चर ख़त्म कर देते हैं। Thank you so much for watching. I will see you in the next video. I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा।